नमस्कार, मैं हूं मेघा सिंह और आप सभी का स्वागत है SPN9news में। पंजाब की कांग्रेस में एक एक कर कर भूचाल आता हुआ दिखाई दे रहा है। इससे पहले देखने को मिला कि सुनील जाखड़ पंजाब की कांग्रेस से इस्तीफा देते हैं, उसके बाद अब नवजोत सिंह सिद्धू को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है। दरअसल रोडरेज मामले में नवजोत सिंह सिद्धू को सुप्रीम कोर्ट ने सजा सुना दी और एक साल की सजा हुई है। आपको बता दें कि बत्तीस साल पुराना यह मामला था जिस पर आज सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई की है और इसके बाद अब कांग्रेस पार्टी जो है कहीं लड़खड़ाती हुई नजर आ रही है। एक तरफ जहां सुनील जाखड़ जो है बीजेपी जाकर ज्वाइन कर लेते हैं, वहीं दूसरी तरफ अब यहां पर सिद्धू को जेल की हवा खानी पड़ेगी। अब देखना यह है कि पंजाब में कांग्रेस अपनी परिस्थितियों को किस तरह से सुधारती है। चलिए यहाँ पर हमारे साथ मौजूद है मृत्युंजय और इन सभी मुद्दों पर आज हम बातचीत करेंगे। मृत्युंजय, यहाँ पर जिस तरह से सिद्धू को कोर्ट की तरफ से, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो फैसला आया उसके बाद उन्हें सजा सुनाई गई है, इसे आप किस तरह से देखते हैं?
देखिए, इसे इस तरीके से भी देखा जा सकता है कि पहले पॉलिटिकल सपोर्ट उनके साथ था और अब पॉलिटिकल सपोर्ट उनके साथ नहीं है। भले ही आप इसको इस इस तरीके से भी देखें कि कहीं ना कहीं जो पीड़ित परिवार था उसको एक न्याय ज़रूर मिला है, क्योंकि देखिए गैर इरादतन हत्या का मामला था, उन्नीस सौ अट्ठासी का मामला है जिसमें रोड रेज का मामला है ये, जहाँ पर एक हज़ार रुपये का जुर्माने के साथ इनको छोड़ दिया गया था। परिवार ने फिर से रिव्यू पिटीशन डाली सुप्रीम कोर्ट में। रिव्यू पिटीशन में क्या पता चलता है, क्या वर्डिक्ट आया कि इन्हें एक साल के लिए जेल जाना पड़ेगा। अब तो यहाँ तक कि जो पीड़ित परिवार था उसको देखिए थोड़ी सी राहत ज़रूर मिली है, क्योंकि न्याय मिलना था वो ज़रूर मिला है। भले देखिए गैर इरादतन हत्या थी, लेकिन हत्या तो की गई थी ना, चाहे कैसे भी की गई हो। उसी के साथ साथ एक चीज़ ये भी है कि आप ये कह सकते हैं पहले पॉलिटिकल सपोर्ट पीछे से उनके साथ था, तो इसलिए उनको ज़्यादा कुछ नहीं कहा जा सकता था। अब ना बीजेपी का पॉलिटिकल सपोर्ट है, ना कांग्रेस पार्टी का पॉलिटिकल सपोर्ट है, आप किसी पार्टी के साथ भी नहीं है। और, और जिस तरीके से न्यायपालिका ने उन पर शिकंजा कसा है, वो कहीं ना कहीं ये तो पता चल गया कि नवजोत सिंह सिद्धू के दिन बुरे शुरू हो चुके हैं।
बिल्कुल, यहाँ पर नवजोत सिंह सिद्धू के दिन जो है वो बुरे शुरू हो चुके हैं। यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि मामला जो है 1988 का था, जिसके बाद निचली अदालत में सुनवाई होती है। यहाँ पर सिद्धू को सजा भी होती है। उस वक्त सिद्धू महज एक क्रिकेटर थे, उस वक्त पॉलिटिक्स में उनकी एंट्री नहीं हुई थी, लेकिन देखना, देखा गया कि 1999 में मामला जो है हाई कोर्ट में पहुंचता है। उसके बाद हाई कोर्ट ने उन पर एक लाख का जुर्माना लगाया। उनके दोस्तों पर भी, एक दोस्त उनके साथ शामिल थे इस मामले पर, उन पर भी जुर्माना लगता है और दोनों को तीन तीन साल की सजा होती है। उसके बाद 2024, 2004 की मैं बात कर लूं, उस वक्त सिद्धू की पॉलिटिक्स में एंट्री होती है। यह मामला जो है फिर से एक बार उठाया जाता है। उसके बाद देखने को मिला कि अब जाकर सुप्रीम कोर्ट का इस मामले पर फैसला आता है जिस पर सिद्धू को एक साल की सजा हुई है। तो यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि बत्तीस सालों में कई बार इस मामले को उठाने, यहाँ पर उठाया गया, इस मामले को लेकर सजा सुनाई गई, लेकिन सिद्धू जेल नहीं जाते हैं। लेकिन आज जिस तरह से सिद्धू को एक साल की सजा हुई है, इसके पीछे कहीं ना कहीं राजनीति खेलने की कोशिश की जा रही है, ऐसा दावा किया जा रहा है। यहाँ पर पहले बीजेपी का सपोर्ट था, उसके बाद कांग्रेस का सपोर्ट मिला सिद्धू को, लेकिन अब जिस तरह से सिद्धू ने कांग्रेस के खिलाफ आने वाले पिछले चुनाव में, विधानसभा चुनाव में आग उगला, उसके बाद कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी ने भी सिद्धू से किनारा कर लिया था। तो क्या लगता है कि इसके पीछे कोई राजनीति हो सकती है जिस तरह से आज सुप्रीम कोर्ट का फैसला है सिद्धू को लेकर?
देखिए, जो navjot singh sidhu के समर्थक हैं और जो उनके जानने वाले हैं, उनका तो यही कहना है कि कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी की तरफ से ये चीज़ें सारी कराई जा रही हैं। अभी फिलहाल देखिए, ये ऐसा कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं उनके खिलाफ साजिश रची गई है, लेकिन navjot singh sidhu के ट्वीट की तरफ अगर बात करें, देखिए navjot singh sidhu ने आखिरी ट्वीट जो अपना किया है गिरफ्तारी से पहले, उन्होंने इसमें लिखा है कि जो कोर्ट ने कहा है वो उसके फैसले का सम्मान करते हैं, उनकी बात को मानेंगे। तो अब सीधे तौर पर तो यही देखा जा रहा है कि navjot singh sidhu खुद को समर्पित कर चुके हैं कोर्ट के, जो फैसला आया वो उसके हक में बात कर रहे हैं। लेकिन जो पीड़ित जो navjot singh sidhu के परिजन है, उनका तो यही कहना है कि कहीं ना कहीं गलत हो रहा है उनके साथ, और उन्हें ऐसा क्यों लगता है कि गलत हो रहा है उनके साथ, क्योंकि अब वो देखिए पॉलिटिकल पार्टीज, चाहे बीजेपी रही हो चाहे वो कांग्रेस रही हो, सबके खिलाफ बोलते आ रहे थे। ऐसी कोई पार्टी नहीं थी, ऐसा कोई बड़ा लीडर नहीं था जिसके खिलाफ उन्होंने स्टेटमेंट ना दिया हो। राहुल गांधी के खिलाफ स्टेटमेंट दे चुके हैं, कैप्टन अमरिंदर सिंह के खिलाफ स्टेटमेंट दे चुके हैं, चरणजीत सिंह चन्नी के अगेंस्ट स्टेटमेंट दे चुके हैं, बीजेपी के खिलाफ तो खैर बोलते ही रहते हैं। तो इस चीज को पूरी तरह, क्योंकि देख राजनेता हैं तो अब राजनीति से जोड़कर चीजों को देखा जा रहा है।
जी बिल्कुल, राजनीति से जोड़कर चीजों को देखा जा रहा है यहाँ पर, लेकिन जिस तरह से कोर्ट का फैसला है, क्या यहाँ पर कांग्रेस पार्टी की छवि नहीं खराब हो सकती? देखिए, क्योंकि सिद्धू ने पद से इस्तीफा दिया, पार्टी के साथ वो अभी भी जुड़े हुए हैं, तो यहाँ पर कांग्रेस पार्टी के ऊपर एक तरह से कहा जाए उनकी छवि नहीं खराब हो सकती?
देखिए, पद से इस्तीफा दिया, बात बिल्कुल ठीक है, पद से इस्तीफा दिया नहीं, उनसे पद से इस्तीफा लिया गया था, बात तो बड़ी है। इसी के साथ अब उन्हें देखिए नेता प्रतिपक्ष नहीं बनाया जा सकता क्योंकि आप पहले ही चुनाव हार चुके हैं, अब कांग्रेस पार्टी में कोई बड़ा पद भी नहीं दिया गया, तो इसलिए इसी वजह से चीज़ें ऐसी लग रही हैं, क्योंकि देखिए चीज़ें एक के बाद एक उनके खिलाफ होती चली आ रही हैं। आप चुनाव लड़ते हैं, आप चुनाव नहीं जीत पाते हैं, आप आपकी पार्टी जिस पार्टी में है वो चुनाव नहीं जीत पाती है, आप उन एक एक करके उन सभी कैंडिडेट्स को बाहर करवा देते हैं पार्टी से जो कभी आपके कॉम्पिटिशन में हुआ करते थे। तो आपके खिलाफ तो चीज़ें पहले से बननी शुरू हो गई, पार्टी आला कमान ने भी आपके खिलाफ मोर्चा खोल दिया, आपको कोई बड़ा पद नहीं मिला, आप लगातार कोशिशें कर रहे हैं पार्टी आला कमान की तरफ से आप, आप उनका ध्यान अपनी तरफ आकर्षित करने की, उसमें आप फेल होते नजर आ रहे हैं। उसके बाद क्या आप क्या कर रहे हैं, जो नए सीएम बने भगवंत मान, उनके तारीफों के कसीदे पढ़ रहे हैं। क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि देखिए वो आपके विरोधी दल हैं, क्या आप इसलिए पढ़ रहे हैं कि शायद आप उनके उनके दल में जाएं तो उन, आप उनके दल में जाके आपको कोई फायदा हो। तो देखिए आप उनकी तारीफों के कसीदे पढ़ रहे हैं, इसका मतलब आप अपनी पार्टी की बुराई कर रहे हैं। तो इसी वजह से इन चीज़ों को ऐसे जोड़कर देखा जा रहा है कि राजनीति से प्रेरित है।
लेकिन सिद्धू के जेल से क्या यहाँ पर कांग्रेस पार्टी को कुछ घाटा हो सकता है या फिर कांग्रेस पार्टी जैसी की तैसी ही रहेगी?
देखिए आप मुझे बताइए, कांग्रेस पार्टी को अगर कोई घाटा होता तो कांग्रेस पार्टी के बड़े नेताओं की तरफ से कोई स्टेटमेंट आ चुका होता, लेकिन कितने कितना वक्त हो चुका है उनकी गिरफ्तारी का ऐलान हुए, कितना वक्त हो चुका है उनके खिलाफ जो कोर्ट का कोर्ट का फैसला है उसका क्या किसी भी पार्टी के बड़े लीडर का कोई इस पर बयान आया? क्या कोई प्रतिक्रिया सामने आई? नहीं आई। पार्टी आला कमान की तरफ से, पार्टी के किसी प्रवक्ता की तरफ से कोई बयान अभी तक सामने नहीं आया। तो इसका तो मतलब ये है कि पार्टी थोड़ी निश्चिंत है।
जी बिल्कुल, यहाँ पर कांग्रेस पार्टी की तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है। सिद्धू जो है पंजाब कांग्रेस में बहुत अहम भूमिका निभाते थे, पंजाब कांग्रेस में उनकी अच्छी खासी यहाँ पर पकड़ थी देखने को मिला, लेकिन यहाँ पर अभी तक कोई भी पार्टी के नेता जो है सिद्धू के पक्ष में या उनके इस फैसले पर, सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर कोई भी प्रतिक्रिया देते हुए नहीं नजर आ रहे। वहीं दूसरी तरफ सिद्धू की जो पत्नी है नवजोत, वो भी लगातार इस तरह के बयान दे रही है, वो रो रही है। उसके बाद रोते हुए उन्होंने कांग्रेस पार्टी पर निशाना साधा। उनका कहना है कि आज जो फैसला आया है उसके पीछे कहीं ना कहीं कांग्रेस की साजिश है। तो जो इल्जाम यहाँ पर मृत्युंजय यहाँ पर सिद्धू की वाइफ लगा रही है कांग्रेस पर, उसे किस तरह से देखा जाए? क्या सच में इसके पीछे कांग्रेस की कोई साजिश हो सकती है?
देखिए, अभी कांग्रेस की कोई साजिश हो सकती है कैसे कहा जा सकता है, क्योंकि फैसला न्यायपालिका का है। आप इसको ये नहीं कह सकते कि कांग्रेस की साजिश है। और अगर कांग्रेस की साजिश है, मैं तो इस चीज़ को ऐसा देख सकता हूँ कि जो पीड़ित परिवार था उसको न्याय मिल चुका है। बत्तीस साल बाद आखिरकार उन्हें सजा हुई है, तो ये पीड़ित परिवार के लिए खुशी की खबर है, कांग्रेस पार्टी के लिए हो, हो या ना हो, लेकिन जो पीड़ित परिवार था जिसने अपना कोई खोया है उसके लिए तो न्याय मिला है ना।
जी बिल्कुल, लेकिन यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि न्याय की बात नहीं, राजनीति की बात यहाँ पर ज्यादा की जा रही है। सिद्धू को जिस तरह से आज सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर सिद्धू के खिलाफ सजा सुनाई, उसके बाद उनकी पत्नी हो जाए या फिर कई सारे सिद्धू के सपोर्टर हो जाए, सब यही कह रहे हैं कि इस पर राजनीति खेलने की कोशिश की जा रही है, कांग्रेस पार्टी का इसके पीछे कहीं ना कहीं हाथ हो सकता है, ये भी यहाँ पर इल्जाम लग रहा है कांग्रेस पार्टी की तरफ से। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी जो है कुछ भी बोलने से कतरा रही है। यहाँ पर सोनिया गांधी, राहुल गांधी या कांग्रेस आला कमान की तरफ से कोई भी प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है। यहाँ तक कि पंजाब के कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष की तरफ से भी कोई भी प्रतिक्रिया सामने अभी देखने को नहीं मिली है। लेकिन सिद्धू एक तरफ कह रहे हैं पूरी तरह से वो कोर्ट के फैसले का सम्मान करेंगे, लेकिन आगे अब ये देखना पड़ेगा कि कांग्रेस को एक एक कर कर जिस तरह से झटके लग रहे, जिस तरह से दिग्गज नेता कांग्रेस छोड़कर जा रहे हैं, अब सिद्धू का क्या होगा ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।